हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे youtube चैनल पर। तो देखिए, यहाँ पर मैंने बहुत सारे ऐसे छोटे छोटे कपड़े ले लिए हैं जो हमारे घर में वेस्ट पड़े हुए होते हैं और हम इनका इस्तेमाल नहीं करते, बस ऐसे ही रखे रहते हैं। कभी सूट में से बच जाते हैं, कभी ब्लाउज़ पीस में से बच जाते हैं, तो काफ़ी कपड़े हो जाते हैं हमारे पास इकट्ठे इस तरह से। तो यहाँ पर आज मैं सभी कपड़ों का इस्तेमाल करके एक बहुत ही अच्छा आइडिया आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ। तो ये देखिए, जितने भी छोटे छोटे कपड़े हैं ना, हम इन सभी का इस्तेमाल करेंगे और इनका इस्तेमाल करके बहुत ही अच्छा diy मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो video एंड तक देखना, आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। तो देखिए, सबसे पहले मैंने सेवन इंच चौड़ी और सेवन इंच लंबाई में देखिए मैंने एक पीस कट किया है कपड़े में से, और हमें जितने भी पीस चाहिए इसी साइज़ के चाहिए। तो यहाँ पर देखिए मैं इस तरीके से दूसरे कपड़े पर रखते हुए पिनअप कर लूँगी। पिनअप करने से ना बहुत अच्छे से सेट हो जाएगा हमारा कपड़ा, और हम इसी साइज़ से देखिए दूसरा पीस भी अपना कट कर लेंगे। ये देखिए हमारे दो पीसेस हो गए हैं, और इसी तरह हम अलग-अलग कलर्स के, अलग-अलग डिज़ाइन के, अलग-अलग प्रिंट्स के कपड़े बहुत सारे कट कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए दो पीसेस मैंने कट कर लिए हैं, और इसी तरह से जो भी मेरे पास बचे हुए कपड़े हैं मैं सभी में से सेवन बाय सेवन इंच के कपड़े कट कर लूँगी। तो दोस्तों बहुत अच्छा आइडिया है, बचे हुए कपड़ों से हम बहुत परेशान हो जाते हैं, इधर उधर रखे रहते हैं, लास्ट में आके हम उनको फेंक देते हैं। तो यहाँ पर मैं सभी पुराने कपड़ों का इस्तेमाल कर रही हूँ इसमें, और सूट में से बच जाता है हमारा कपड़ा, तो बहुत अच्छा यूज़फुल आइडिया है। तो देखिए यहाँ पर काफ़ी सारे कपड़े मैंने कट कर लिए हैं। अगर आपके पास पुरानी बेडशीट है या फिर पिलो कवर्स हैं या फिर देखिए इस तरीके की चौड़ी लेस है, मैंने लेस को दो साइड देखिए इस तरीके से सिलाई लगाकर चौड़ा कर लिया है और उसी का ही इस्तेमाल कर लिया है। ये देखिए बीच में जोड़ आया है। तो यहाँ पर बहुत सारे कपड़े मैंने कट कर लिए हैं इस तरीके से, और पुरानी बेडशीट, पुराने पिलो कवर्स, काफ़ी सारी चीज़ों का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए ये मेरे पास बहुत सारे पीसीज हो गए हैं इस तरीके से, और यहाँ पर सारे ही पीस मैंने सेवन बाय सेवन इंच के कट कर लिए हैं दोस्तों। तो यहाँ पर देखिए मैंने सभी पीसेस इस तरीके से रख लिए हैं, और अब हम एक एक करके इनको जोड़ लेंगे, अटैच करेंगे एक दूसरे से। तो देखिए सबसे पहले मैं यहाँ पर देखिए तीन पीसेस ले लूँगी, और कलर वाइज आप अपने आप डिसाइड करें कि आपको कौन सा किसके साथ जॉइंट करना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर दो पीसेस ले लिए हैं, और यहाँ पर देखिए इस तरह सिलाई लगाकर इसको फिनिश कर लिया है। अब सीधा करके यहाँ पर मैं टॉप स्टिच लगा लूँगी, ये देखिए इस तरीके से। और अब देखिए दूसरा पीस जो है वो मैंने ले लिया है, अब उसको भी मैं उल्टा रखकर यहाँ पर देखिए टॉप स्टिच लगा लूँगी इस तरीके से। तो ये हमारे तीन पीसेस एक साथ जॉइंट हो जाएंगे, ये देखिए कुछ इस तरीके से दोस्तों। और बाकी हमारे पास देखिए जितने भी पीसेस हैं ना, हम उनको इसी तरीके से तीन तीन को आपस में देखिए इस तरीके से जॉइंट कर लेंगे।
तो यहाँ पर मैंने कलर वाइज देखिए, अपने हिसाब से लगा लिए हैं, कलरफुल सा बना लिया है तीनों पार्ट्स को अलग अलग कलर जॉइंट करके। तो देखिए यहाँ पर मैंने इस तरीके से इन सभी पीसेस को जॉइंट कर लिया है। कलर्स देखिए मैंने कुछ इस तरीके से लगाए हैं कि ब्लैक सभी में आ रहा है मोस्टली। और यहाँ पर देखिए टॉप स्टिच लगाकर मैंने इनको फिनिश कर लिया है। और यहाँ पर मेरे पास देखिए फिफ्टीन थे सारे पीसेस तो मैंने देखिए तीन तीन को इस तरीके से जॉइंट कर लिया है। अब हम क्या करेंगे देखिए इस तरीके से हम रखेंगे अपने अकॉर्डिंग और यहाँ पर देखिए इस तरीके से एक के ऊपर एक रखेंगे इस तरह। और यहाँ पर देखिए जो बीच में सिलाई है ना हमारी, वो बिल्कुल सिलाई पर सिलाई आनी चाहिए ताकि बहुत ही सुंदर लगे देखने में। तो इसका खास ध्यान रखें और यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरह देखिए हमें सिलाई लगानी है और ये बीच में जो इसकी सिलाई है ना, इस पर हमें सिलाई पर सिलाई ही रखनी है। तो देखिए यहाँ पर हमने सिलाई लगा ली है। अब इसे पलटते हुए यहाँ पर हम देखिए टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो ये हमारे दो पीसेस देखिए आपस में जॉइंट हो गए हैं दोस्तों इस तरीके से। और यहाँ पर देखिए हमने टॉप स्टिच लगाकर इसको फिनिश कर लिया है। अब बाकी के जो पीसेस हैं हम उनको भी इसी तरीके से जॉइंट करेंगे। तो यहाँ पर सीधी साइड हमें उल्टा करके कपड़े को रखना है और सिलाई लगाकर इसमें टॉप स्टिच लगा लेनी है। तो देखिए दोस्तों हमारे तीन पीसेस रेडी हो गए हैं। इसी तरीके से मैं अपने सारे पीसेस इस तरीके से रेडी कर लूँगी और हमारा एक बड़ा पीस बनकर रेडी हो जाएगा। तो ये देखिए हमारा एक पूरा पीस बनकर रेडी हो गया है दोस्तों। पीछे से इसका लुक इस तरीके से आ रहा है और इसकी जो लंबाई और चौड़ाई है ये देखिए थर्टी थ्री इंच इसकी चौड़ाई रखी है मैंने और यहाँ पर देखिए ट्वेंटी इंच इसकी लंबाई है। तो ये जो मैंने पीस कट किया है वो मैंने अपनी टेबल के अकॉर्डिंग कट किया है, तो आप अपनी टेबल के अकॉर्डिंग ही कट करें। यहाँ पर देखिए मैंने छोटे छोटे से साड़ी में से निकली हुई लेस का इस्तेमाल करा है और इस तरह साड़ी की लेस होती है ना हमारे पास, इसका बहुत ही अच्छा यूज़ है। देखिए यहाँ पर जो हमने सिलाइयाँ लगाकर जॉइंट करा था इस तरह हम सिलाई पर रखेंगे और सारी ही लेस के टुकड़े मैंने ले लिए हैं और देखिए इस तरीके से मैं बिल्कुल जहाँ पर हमारा जॉइंट है कपड़े का, हम मैं उस पर रख दूँगी। ये देखिए यहाँ पर मैं इस तरह सिलाई लगाऊँगी और यहाँ पर हम डबल सिलाई लगाएँगे क्योंकि हमारी लेस थोड़ी चौड़ी है। अब देखिए जो इधर की साइड हमारा बड़े वाला साइड है, हम यहाँ पर भी लेस को रखेंगे इस तरह लंबाई में। ये देखिए कुछ इस तरीके से इसका फाइनल लुक आएगा दोस्तों और लगने के बाद ये बहुत ही खूबसूरत लगेगा। और यहाँ पर हम दो दो सिलाइयाँ लगा लेंगे। तो सबसे पहले देखिए हम इन चारों लेस को जॉइंट करेंगे। तो डबल डबल सिलाई लगा ली है मैंने। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारी लेस लग गई है और अब जो दो पीसेस बचे हैं लास्ट में, मैं उनको भी देखिए इस तरीके से यहाँ पर रख लूँगी और यहाँ पर डबल सिलाई लगाकर मैं इनको भी फिनिश कर लूँगी। तो ये देखिए हमारी लेस लग गई है अच्छे से और लेस लगने के बाद बहुत ही अच्छा लुक आया है। और यहाँ पर देखिए ये मेरी टेबल है जिस पर मैं टेबल कवर बना रही हूँ। तो देखिए टेबल कवर पे मैं अच्छे से पहले इसको देख लूँगी रख कर। ये देखिए कुछ इस तरीके से ये रखा हुआ है, ये देखिए।
सामने से इसका लुक इस तरह आएगा दोस्तों। और अब देखिए यहाँ पर हमें साइड में जो हमारा कपड़ा थोड़ा कम है तो उसके लिए हम यहाँ पर पट्टियाँ जोड़ेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने 2.5 इंच की चौड़ी पट्टी ले ली है और यहाँ पर उल्टा रखते हुए सिलाई लगा लूँगी और फिर टॉप स्टिच लगा लूँगी। तो इसी तरह चारों तरफ़ मैं इसमें देखिए यहाँ पर ये पट्टियाँ लगाऊँगी। ये देखिए चारों तरफ़ हमें पट्टियाँ लगा के इसको फिनिश करना है क्योंकि थोड़ी सी कम है इसकी चौड़ाई कपड़े की। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर जॉइंट कर लिया चारों तरफ़ पट्टियाँ। तो ये देखिए अब मैं यहाँ पर इतना ही बड़ा बेडशीट का एक पीस ले लूँगी। साइड में जो हमने पट्टियाँ लगाई हैं तो ये बेडशीट का इतना ही बड़ा मैंने पीस ले लिया है। अब मैं इसे देखिए सीधी साइड उल्टा करके रखूँगी इस तरीके से और हमें तीनों साइड इसमें सिलाइयाँ लगानी हैं इस तरीके से। हमें तीन साइड सिलाई लगानी है इसमें, एक साइड हमें खुला छोड़ देना है। ये देखिए यहाँ पर हम खुला छोड़ देंगे। तो ये देखिए हमने यहाँ पर सिलाई लगा ली है तीन साइड और अब देखिए यहाँ पर इसके कॉर्नर्स दो साइड से हम देखिए हल्का सा कट लगा लेंगे और अब हम इसे पलट के सीधा करेंगे। ये देखिए यहाँ से पलट कर हम इसको सीधा कर लेंगे, कॉर्नर्स अच्छे से निकाल लेंगे। और ये जो खुली वाली साइड है ना, यहाँ पर देखिए हम इस तरीके से अंदर की साइड फोल्ड करते हुए टॉप स्टिच लगा लेंगे। ये देखिए यहाँ पर हम टॉप स्टिच लगाएँगे, बाकी तीनों साइड भी हम टॉप स्टिच लगा लेंगे साथ साथ। तो ये देखिए हमारी टॉप स्टिच लग के फिनिश हो गया है। अब हम इसे टेबल पर रखेंगे। तो टेबल पर बिल्कुल सही आ रहा है इसका साइज़ देखिए दोस्तों। तो सामने से इसका लुक देखिए इस तरीके से आया है। और अब हम इसके कॉर्नर्स बनाएँगे ताकि बिल्कुल फिट आए हमारी ये टेबल शीट। तो यहाँ पर मैंने उल्टा करके रखा है अपने कवर को और देखिए दोनों साइड से, चारों साइड से हमारा जो ढाई ढाई इंच निकला हुआ है कपड़ा। अब यहाँ से देखिए कॉर्नर को इस तरीके से हम पकड़ेंगे। बिल्कुल देखिए इस तरीके से हम टाइटली हल्का सा पकड़ लेंगे और यहाँ पर सीधा निशान लगाएँगे। तो ये जो कॉर्नर है ना, यहाँ पर देखिए हमने इस तरीके से पकड़ा और यहाँ पर हमने निशान लगा लिया, आप देख पा रहे होंगे, और यहीं पर हम पिन अप कर देंगे। ये देखिए, और यहीं पर जो हमने पिनअप करा है, निशान लगाया है, यहीं पर हम सिलाई लगाएँगे। और अब देखिए हमने दूसरा कॉर्नर भी इसी तरीके से पकड़ लिया है, यहाँ पर देखिए अच्छे से, और यहाँ पर हम सिलाई लगाएँगे देखिए निशान लगाकर। ये देखिए यहाँ पर मैंने पिनअप कर दिया है इस तरीके से, और यहीं पर हम सिलाई लगाएँगे। अब हम अपना थर्ड कॉर्नर ले लेंगे और हमें चारों कॉर्नर्स को इसी तरीके से पकड़कर यहाँ पर पिनअप मैंने इसलिए कराया ताकि मुझे अच्छे से हमारी फिटिंग बैठी रहे, बिल्कुल भी हिले नहीं। और यहाँ पर मैं इसी तरीके से पिन हटाकर साथ साथ सिलाई लगा दूँगी। तो ये देखिए चारों कॉर्नर्स को मैंने इसी तरीके से पकड़ते हुए निशान लगा लिया है दोस्तों। इस तरीके से अगर आप करेंगे ना तो बिल्कुल आपकी फिक्स हो जाएगी टेबल मैट और बिल्कुल भी हिलेगी नहीं, चाहे उस पर बच्चे यूज़ करें या फिर बड़े यूज़ करें। तो चारों कॉर्नर्स पर हम इसी तरीके से सिलाई लगाकर इसको कंप्लीट कर लेंगे।
ये देखिए, चारों कॉर्नर्स हमारे इस तरीके से रेडी हो गए हैं। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पर सिलाई लगा ली है चारों कॉर्नर्स पर। बहुत ही सिंपल तरीका है, इस तरह आप बिल्कुल फिट वाली टेबल मैट बना सकते हैं। ये देखिए, और अब मैं आपको इसको देखिए एक बार इस तरीके से डालते हुए दिखा देती हूँ। ये देखिए, कुछ इस तरीके से इसका कॉर्नर बन के आया है। और यहाँ पर देखिए, बिल्कुल फिट बैठ जाती है टेबल मैट। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए हम इसको फिट कर लेंगे बिल्कुल। तो कुछ इस तरीके से देखिए साइड से इसका लुक आया है दोस्तों। तो हमारी टेबल मैट बनकर रेडी हो गई है। यहाँ पर बिल्कुल फिट हो गई है। देखिए हम हिलाएंगे तो भी ये नहीं हिलेगी और बहुत ही अच्छे से फिटिंग वाली हमारी टेबल मैट बनकर रेडी हो गई है। साइड से जो हमने पट्टियाँ लगाई थी वो नीचे की साइड है। सामने से इसका लुक देखिए इस तरीके से आया है दोस्तों। और बहुत सारे कपड़ों का आप इस्तेमाल कर सकते हैं इस तरीके की टेबल मैट में। और कॉर्नर्स इस तरह देखिए रेडी हो गए हैं। तो आपको I hope अच्छे से समझ में आया होगा। तो ये देखिए, ये जिसके कॉर्नर से या तो आप यहाँ से कट कर सकते हैं या फिर इस तरीके से पकड़ते हुए यहाँ पर सुई धागे से इसको जॉइंट कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं इस तरीके से कट नहीं करूँगी, यहाँ पर मैं इसको सुई धागे से जॉइंट करूँगी। ये देखिए इस तरीके से जो हमारा ये कॉर्नर है, मैं इसको यहाँ से पकड़ूंगी और यहाँ पर इस तरीके से जॉइंट कर दूंगी।
दोस्तों ये मैट बनाने के लिए हमें सिर्फ पुराने पुराने छोटे छोटे कपड़ों की और सूट वगैरह में से हमारे पास कपड़े बच जाते हैं, पुरानी बेडशीट की और पुरानी साड़ी लेस की ही ज़रूरत है और हमारा खूबसूरत सा मैट रेडी हो जाएगा।
होप आप लोगों को बहुत अच्छा लगा हो, पसंद आया हो और समझ आया हो। तो ये देखिए हमारा कॉर्नर बनकर इस तरह रेडी हो गया है।
इस तरह की टेबल मैट देखिए आप छोटे छोटे स्टूल्स के लिए, टेबल्स के लिए या फिर बच्चों की स्टडी टेबल के लिए या फिर डाइनिंग टेबल के लिए आसानी से बना सकते हैं। छोटे छोटे कपड़े हम सभी के घर में होते हैं। तो देखिए मैं आपको बताना चाहूँगी, पीछे की साइड से जो रफ एजेस है वो बिल्कुल भी नहीं दिख रहे हैं। हमने जितने कपड़े जॉइंट करे हैं वो सब अंदर की साइड हो गए हैं। बेडशीट का पुराना कपड़ा हमने यूज़ किया है पीछे की साइड। और फाइनली लुक इसका देखिए इस तरीके से आप इसे आसानी से वॉश कर सकते हैं, वॉशेबल है। और फाइनली लुक देखिए इसका टेबल्स पे आने के बाद देखिए इस तरीके से आया है इसका लुक।
बिल्कुल।
कलरफुल सी देखिए हमारी टेबल मैट बन गई है दोस्तों। और पुरानी लेस और पुराने कपड़ों का, बचे हुए कपड़ों का हमने इस्तेमाल किया है। I hope आज का आइडिया आप लोगों को अच्छा लगा हो, पसंद आया हो। और अगर पसंद आया है तो लाइक करना और कमेंट करके ज़रूर बताना। और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट video में।